हमने जो है एम एस वर्ड और एम एस Excel को कंप्लीट सीख लिया है। आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं एम एस power point को। और मैं आपको बता दूं कि power point मैं आप सभी को बिल्कुल शुरू से सिखाने वाला हूं और ये Part-1 होगा। power point के ऊपर और भी पार्ट आते रहेंगे, बस आप जो है इस सीरीज़ के साथ जुड़े रहिए। अगर आपको जो है power point के बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं है तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि मैं power point आप सभी को इस तरीके से सिखाऊंगा कि power point में एक एक चीज़ों के बारे में आपको अच्छे तरीके से जानकारी हो जाएगी। बस आप जो है power point की इस सीरीज़ के साथ मेरे साथ शुरू से लेकर के लास्ट तक का ज़रूर जुड़े रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है, तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। माइक्रोसॉफ्ट power point को सीखने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट power point क्या है। तो आपको बता दूं कि माइक्रोसॉफ्ट power point Microsoft company के द्वारा बनाया गया एक बहुत ही पावरफुल प्रेजेंटेशन तैयार करने वाला प्रोग्राम है, जो कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के अंतर्गत ही आता है। इसे अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं होती है। वर्तमान समय में power point का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल प्रेजेंटेशन तैयार करने के लिए किया जाता है। power point का इस्तेमाल करके हम स्लाइड शो बना सकते हैं, एनिमेशन वीडियो बना सकते हैं, प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं। इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग power point में बना सकते हैं। मैंने आपको बताया कि power point जो है एम एस ऑफिस के अंतर्गत आता है, इसे अलग से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं होती है। जी हाँ, अगर आपके कंप्यूटर में जो है एम एस ऑफिस डला हुआ है तो एम एस ऑफिस के अंतर्गत जो है टोटल आठ सॉफ्टवेयर आते हैं, जिसमें M S Word, M S Excel, power point, Access, Outlook, ऐसे ऐसे कुल मिलाकर के आठ सॉफ्टवेयर एम एस ऑफिस के अंतर्गत आते हैं। तो अलग से आपको power point इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से आपको ये समझ में आ गया होगा कि माइक्रोसॉफ्ट power point क्या है। अब बात करते हैं माइक्रोसॉफ्ट power point को कंप्यूटर में चालू कैसे किया जाता है। तो माइक्रोसॉफ्ट power point को चालू करने के कई सारे तरीके हैं, जिसमें से कुछ तरीके मैं आपको बताने वाला हूं। तो सबसे पहला जो तरीका है वो ये है कि आप अपने कंप्यूटर में स्टार्ट बटन पे क्लिक करिए। इस तरीके से स्टार्ट बटन खुल जाता है। यहाँ पर ऑल ऐप्स जो लिखा हुआ है, हो सकता हो ये ऑल प्रोग्राम आपके कंप्यूटर में लिखा हो, तो आपको इसी पर क्लिक करना है। नीचे की साइड में स्क्रॉल करके आना है। यहाँ पर आपको जो है एम एस ऑफिस का फोल्डर मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है इस तरीके से। नीचे की साइड में स्क्रॉल करना है और यहाँ यहाँ पर आप देखोगे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस power point दो सात लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए, ये ओपन हो जाता है। दूसरा तरीका ये है कि आपको यहाँ पर एक सर्च बटन मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको सर्च करना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस power point. आप जैसे कि यहाँ पर जो है सिर्फ power point भी लिखते हो तो भी ये एप्लीकेशन आ जाती है। आप जो है इस पर क्लिक करके इसको जो है अपने कंप्यूटर में ओपन कर सकते हो। ये रहे दो तरीके। तीसरा तरीका ये है कि आपको जो एक शॉर्टकट की मदद से जो है आप इसे ओपन कर सकते हो। आपको क्या करना है, कीबोर्ड में विंडोज़ के साथ आर बटन दबाना है, ये रन कमांड खुल करके आ जाएगी। इसके अंदर आपको टाइप करना है पावर पी एन टी। आपको यही टाइप करना है, P O W E R P N T, यही टाइप करना है। आप इसे पूरा ध्यान से देख लीजिए, थोड़ा बहुत भी अगर आप मिस्टेक कर देते हो तो ये ओपन नहीं होगा। पावर पी एन टी लिखने के बाद आपको जो है ओके बटन पर क्लिक करना है तो power point ओपन हो जाता है। अगला तरीका ये है कि आपको जो है डेस्कटॉप पर ही राइट बटन क्लिक करना है और यहाँ पर न्यू पर जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा power Microsoft power point presentation का, तो आपको जो है इस पर ही क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से एक फोल्डर बन के आ जाएगा माइक्रोसॉफ्ट power point प्रेजेंटेशन का। आपको जो है इस पर डबल क्लिक करना है, ये माइक्रोसॉफ्ट power point की विंडो खुल जाएगी। यहाँ पर आपको क्या करना है, कंट्रोल एन से एक नई स्लाइड इस तरीके से इंसर्ट करा लेनी है। अब जो है आप power point को इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये थे कुल चार तरीके जो कि मैंने आपको बता दिए हैं। और भी तरीके हैं, लेकिन ये जो चार तरीके हैं इसे मैं भी इस्तेमाल करता हूँ, इसलिए मैंने जो है आप सभी को भी बता दिए हैं। चलिए जो है यहाँ पर विंडोज़ के साथ आर बटन दबाते हैं और यहाँ पर जो है लिखते हैं पावर पी एन टी। मैंने पहले से ही लिखा है, आप एक बार लिख दोगे तो यहाँ पर ये सेव रहता है। इसके बाद जो है इसे ओके पर क्लिक करिए, ये खुल जाएगा। power point को ओपन करने के बाद सबसे पहले तो आपको power point के पूरे इंटरफेस को समझना होगा कि किस ऑप्शन को क्या कहा जाता है। तो सबसे ऊपर की साइड में एक रिस्टोर बटन मिलता है, इस पर हम क्लिक करते हैं। इस विंडो को थोड़ी सी छोटी कर लेते हैं ताकि जो है आपको समझाने में आसानी हो। अगर आप इस विंडो को और छोटा करना चाहते हो तो यहाँ पर लेके जाइए। देखिए इस तरीके से अपना माउस पॉइंटर बनाइए, जैसे इस तरह से बना है, और इस तरीके से लेफ्ट साइड में माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके ड्रैग करोगे तो छोटा बड़ा आप कर सकते हो। वही नीचे की साइड में भी आप इस तरीके से बना करके इसको छोटा बड़ा कर सकते हो। सेम वही काम अगर आप जो है यहाँ से भी छोटा बड़ा करना चाहो तो कर सकते हो और इधर से भी। अगर आप इस विंडो को उठा करके इधर रखना चाहते हो तो ये जो ऊपर वाइट कलर की पट्टी दिखाई दे रही है इस पर लेके जाइए, माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करिए, लेफ्ट बटन दबा कर ही रखना है और इसके बाद इस तरीके से आप इसको ड्रैग कर सकते हो उधर भी और इधर भी, जिधर चाहो उधर ड्रैग कर सकते हो। तो ये रही विंडो को एडजस्ट करने की बात। अब बात कर लेते हैं कि किस ऑप्शन को क्या कहा जाता है। तो इस विंडो में सबसे ऊपर की साइड में आपको ये जो वाइट कलर की पट्टी मिल रही है, इस पट्टी को जो है टाइटल बार कहा जाता है। अगर आप जो है एम एस power point का न्यू फाइल लोगे तो यहाँ पर जो है प्रेजेंटेशन वन करके आता है और साथ में जो है जो आपने एप्लीकेशन खोली है एम एस power point उसका नाम लिखा हुआ होता है। तो इस पूरी पट्टी को जो है टाइटल बार कहा जाता है। इस पट्टी में ही जो है राइट साइड में आपको एक मिनिमाइज़ का बटन मिलता है, दूसरा जो है मैक्सिमाइज़ का बटन और रिस्टोर का बटन होता है और तीसरा जो है क्लोज़ का बटन होता है। ये सारे बटन आपको जो है एम एस वर्ड और एक्सेल में भी मिलते हैं। आप इस बटन पर क्लिक करके इसको जो है मिनिमाइज़ कर सकते हो। मिनिमाइज़ करने से ये फ़ायदा होता है कि power point आपके जो है टास्क बार पर आके इस तरीके से रहता है। अगर आप जो है बाद में इसे ओपन करना चाहो तो इस, इस पर क्लिक करके आप जो है दोबारा से इसको यूज़ कर सकते हो। और ये बटन है इसको जो है बड़ा करने के लिए, छोटा करने के लिए, जैसे मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो फुल स्क्रीन में आ जाएगा और फिर से जो है दोबारा से इस पर क्लिक करूँगा तो ये जितनी बड़ी स्क्रीन थी उतना बड़ा हो जाएगा। अगला बटन है क्लोज़ का, इस पर क्लिक करके आप power point की विंडो को पूरा का पूरा क्लोज़ कर सकते हो। अब जो है इसी वाली पट्टी में लेफ़्ट साइड में आपको मिलता है एक क्विक एक्सेस टूल बार। इसको आप जो है शॉर्टकट बार भी बोल सकते हो। इसमें जो है वो सारे बटन रख सकते हैं हम लोग जिन्हें हमें बार बार यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है। अभी जो है डिफ़ॉल्ट इसमें तीन बटन ही होते हैं। पहला है होता है सेव का, दूसरा है अंडो का और तीसरा है रीडो का। आप चाहो तो इसमें और भी बटन ऐड कर सकते हो या फिर यहाँ से हटा भी सकते हो। ऐड करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर जितने भी बटन दिए गए हैं इन सभी बटन को आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैं प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक कर दूंगा तो प्रिंट प्रीव्यू बटन यहाँ पर ऐड हो चुका है। फिर से जो है हम यहाँ पर ईमेल भी ऐड कर देते हैं। कोई दूसरा और बटन ऐड करना हो तो वो भी ऐड कर सकते हो। अगर आप जो है यहाँ से किसी भी ऑप्शन को हटाना चाहते हो तो बस उस पर टिक कर दीजिए, वो ऑप्शन वहाँ से जो है हटता चला जाएगा। तो यहाँ से आपको ये समझ आ गया होगा किस तरीके से इसके अंदर कोई भी ऑप्शन को ऐड किया जाता है, किस तरीके से हटाया जाता है। तो यहाँ से हमने इस पट्टी के बारे में कंप्लीट सीख लिया है। इसी के बगल में आपको एक और बटन मिलता है जिसको बोलते हैं ऑफिस बटन। ये माइक्रोसॉफ्ट power point का बहुत ही काम का बटन है, इसके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। और इसमें वो सारे ऑप्शन होते हैं जिनको हम ज़्यादातर इस्तेमाल में लेते हैं। अगर आप इस पट्टी पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको वो सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जो कि हमें एम एस वर्ड में मिलते हैं। पहला है न्यू। न्यू पर क्लिक करके आप जो है power point की नई फाइल को जो है ले सकते हो। ओपन पर क्लिक करके आप जो है पहले से बनी बनाई power point की फ़ाइल को जो है ओपन कर सकते हो। सेव पर क्लिक करके आप जो है इस power point की फ़ाइल को जो है सेव कर सकते हो। जैसे कि देखिए अभी यहाँ पर लिखा है प्रेजेंटेशन वन। अगर मैं इस power point की फ़ाइल को जो है सेव कर देता हूँ तो यहाँ पर जिस भी नाम से हम सेव करेंगे वो नाम यहाँ पर आएगा। मैं यहाँ पर जो है सेव बटन पे क्लिक करता हूँ। ये हमसे लोकेशन पूछ रहा है कि आप कहाँ पर सेव करना चाहते हो, तो मैं इसे डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूँ। यहाँ पर आप जो भी नाम रखना चाहते हो उस नाम से इस फाइल को जो है सेव कर सकते हो। मैं GULAB GURU वन के नाम से इस फाइल को डेस्कटॉप पर जो है सेव कर देता हूँ। यहाँ पर मैं सेव बटन क्लिक कर देता हूँ। तो अभी देखिए ये जो हमारा प्रेजेंटेशन वन करके आ रहा था वो GULAB GURU वन करके आ रहा है। इसी में जो है अगला बटन है सेव एज का। अगर आप जो है इस फाइल को कहीं दूसरी लोकेशन पर दूसरी जगह पर सेव करना चाहते हो तो भी आप सेव एज बटन पर क्लिक करके इसी फाइल को दोबारा से सेव कर सकते हो। जैसे कि मैं दोबारा से जो है आपको सेव करके दिखाता हूँ, तो हम लोग सेव एज पे क्लिक करेंगे। दोबारा से इस तरीके से एक पॉपअप विंडो आएगी। यहाँ पर आपको जो है लोकेशन देना है, तो फिर से जो है हम लोग डेस्कटॉप ही दे देते हैं। और यहाँ पर हम लोग जो है GULAB GURU वन था ये फाइल का नाम, हम जो है इसको GULAB GURU टू के नाम से इस फाइल को जो है सेव कर देते हैं और यहाँ पर हम लोग सेव बटन पर क्लिक करेंगे। ये जो है देखिए फाइल का नाम जो है बदल चुका है, GULAB GURU टू के नाम से ये फाइल सेव हो चुकी है और ये हमारे डेस्कटॉप पर दोनों फाइल सेव है। मैं आपको जो है इसे मिनिमाइज़ करके दिखाता हूँ। देखिए GULAB GURU वन और GULAB GURU टू के नाम से ये फाइल दिखाई दे रही है। अगला ऑप्शन है प्रिंट का, तो इस बटन पे क्लिक करके आप जो है power point की फाइल को प्रिंट कर सकते हो। इसमें आपको तीन बटन मिलते हैं। पहला है प्रिंट का, अगर आप इस बटन पे क्लिक कर देते हो तो यहाँ पर आपको पेज सेटअप का और कॉपीज़ की बहुत सारी सेटिंग आपको मिलती हैं। लेकिन अगर आप जो है बिना सेटिंग किए ही प्रिंट करना चाहते हो यानी जल्दीबाजी में, तो आप यहाँ पर क्विक प्रिंट पे क्लिक कर दीजिए। और तीसरा बटन है प्रिंट प्रीव्यू का, तो इस बटन पे क्लिक करके आप जो है power point की फाइल का प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से प्रिंट प्रीव्यू खुल करके आता है। अभी हमने कुछ भी नहीं बनाया है जिसकी वजह से ये पूरा ब्लैंक है। तो यहाँ पर हम लोग जो है इसे क्लोज पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ से आपको जो है प्रिंट वाला ऑप्शन भी समझ में आ गया होगा। अगला ऑप्शन है प्रिपेयर का, तो इस बटन पे क्लिक करके आप जो है अपनी power point की फ़ाइल को जो है प्रिपेयर कर सकते हो। जैसे कि अगर आपको जो है मार्क करना है फाइनल के लिए, या फिर जो है इस पर डिजिटल सिग्नेचर ऐड करना है, या फिर रेस्ट्रिक्टेड परमिशन करनी है, अगर आपको इन सभी ऑप्शन की ज़रूरत पड़ती है तो आप यहाँ से प्रिपेयर बटन पर इस्तेमाल करके इन सभी ऑप्शन को इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे इनका ज़्यादातर यूज़ नहीं आता है। अब बात करते हैं सेंड ऑप्शन की। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप जो है power point की फ़ाइल को डायरेक्ट ईमेल के थ्रू या फिर जो है फैक्स कर सकते हो, यानी ईमेल पे भी भेज सकते हो डायरेक्ट यहीं से, और यहाँ से जो है फैक्स भी कर सकते हो। अगला ऑप्शन है पब्लिश का। आप जो है इस बटन पे क्लिक करके power point की फ़ाइल को डायरेक्ट यहीं से इन सर्वर पर पब्लिश कर सकते हो। अगर आपको इन सर्वर पर power point की फ़ाइल को पब्लिश करना है तब ये ऑप्शन काम आता है। वैसे ज़्यादातर इस्तेमाल में ये ऑप्शन नहीं आता है। अगला ऑप्शन है क्लोज़ का। इस बटन पे क्लिक करके आप power point की विंडो को डायरेक्ट यहीं से क्लोज़ कर सकते हो। तो यहाँ से हमने ऑफिस बटन के बारे में भी पूरा कंप्लीट सीख लिया है। अब बात करते हैं रिबन के बारे में। तो देखिए टाइटल बार के ठीक नीचे ये जो पट्टी आपको दिखाई दे रही है, इस पट्टी से लेकर के ये जो सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं ना, ये सब जो है रिबन के अंतर्गत आते हैं। और रिबन में ही ये जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं ना, इनको टैब बोला जाता है। जैसे home tab, insert tab, design, animation, slide show, review और व्यू टैब, ये सारे टैब है। पहले जो है इन ऑप्शन को मेनू बार के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब जो है इसे रिबन में कन्वर्ट कर दिया गया है और अब जो है इन ऑप्शन को टैब बोला जाता है। प्रत्येक टैब में अलग-अलग ऑप्शन होते हैं, जिस भी टैब पर आप क्लिक करोगे उसमें अलग-अलग ऑप्शन होते हैं। इन सभी के बारे में भी हम लोग आगे सीखेंगे। तो यहाँ से आपको रिबन भी समझ में आ गया होगा कि टाइटल बार के ठीक नीचे जो पट्टी दिखाई देती है, जिसमें जो है इंसर्ट, होम, डिजाइन, ये सारे ऑप्शन होते हैं, इसे रिबन बोला जाता है। इस विंडो में ये जो एरिया दिखाई दे रहा है इसको नेविगेशन पैनल बोला जाता है।
जो भी हम लोग यहाँ पर स्लाइड में काम करते हैं वो उसका प्रीव्यू यहाँ पर दिखाई देता है और जो भी हम लोग इसके अंदर स्लाइड जोड़ते हैं वो स्लाइड यहाँ पर भी शो होती है। जैसे कि हम यहाँ पर आकर के एक न्यू स्लाइड ले लेते हैं तो देखिए यहाँ पर जो है नई स्लाइड आ चुकी है। ये एक नेविगेशन पैनल होता है और ये जो बड़ा सा भाग दिखाई दे रहा है इसको स्लाइड एरिया बोला जाता है, या फिर आप इसको स्लाइड ही बोल सकते हो या फिर आप इसे पेज ही बोल सकते हो। जो भी हम लोग power point में काम करते हैं इसी पर हमको काम करना होता है। हर एक स्लाइड पर हम यहाँ से क्लिक कर करके उस स्लाइड पे काम कर सकते हैं और दूसरी स्लाइड पर भी जा सकते हैं। तो इतना बड़ा भाग ये जो है स्लाइड एरिया कहलाता है। इसी के नीचे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसे नोट एरिया बोला जाता है। अगर आप इस स्लाइड से संबंधित कोई नोट लिखना चाहते हो तो आप यहाँ पर जो है क्लिक करके वो नोट यहाँ पर टाइप कर सकते हो। ये नोट एरिया के ठीक नीचे जो है ये जो पट्टी आपको दिखाई दे रही है, इस पट्टी को जो है स्टेटस बार बोला जाता है। स्टेटस बार में हमने जितनी स्लाइड ली है उसका यहाँ पर नंबर ऑफ स्लाइड दिखाता है और जो भी हम थीम इस्तेमाल कर रहे हैं उस थीम का नाम दिखाई देता है। जैसे कि हम लोग ऑफिस थीम इस्तेमाल कर रहे हैं और जो भी हम लोग लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं वो यहाँ पर लैंग्वेज भी दिखाई देता है। राइट साइड में आपको जो है स्लाइड शो व्यू दिखाता है, नॉर्मल, स्लाइड शॉर्टर और जो है स्लाइड शो, ये तीन ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं। और इसी के बगल में आपको जो है जूम इन और जूम आउट का बटन होता है। इसी में आपको राइट साइड में ये जो बटन दिखाई दे रहा है इसको स्क्रॉल बटन बोला जाता है। अगर हमारी स्लाइड काफ़ी बड़ी हो जाती है जूम करने के बाद कुछ इस तरीके से, तो हम इस बटन का इस्तेमाल करके ऊपर और नीचे की साइड में इस तरीके से स्लाइड करके जा सकते हैं। जब ये हमारी स्लाइड विंडो से बड़ी हो जाती है तो हमें नीचे की साइड में भी एक स्क्रॉल बटन मिल जाता है जिससे हम जो है लेफ़्ट राइट स्लाइड में जा सकते हैं। तो स्क्रॉल बार हमको दो मिलते हैं, एक वर्टिकल होता है और दूसरा हॉरिजॉन्टल। अगर आप जो है यहाँ से इसे मिनिमाइज़ कर देते हो तो एक स्क्रॉल बटन गायब हो जाता है, बस एक ही स्क्रॉल बटन यहाँ पर रहता है ऊपर नीचे स्लाइड करने के लिए। तो यहाँ से मैंने आपको जो है power point की विंडो का पूरा परिचय दे दिया है और साथ में मैंने आपको जो है ऑफिस बटन में जो सारे ऑप्शन है इन सभी के बारे में भी बता दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग होम टैब की कंप्लीट जानकारी सीखेंगे। इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।